नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार, स्वागत है आप सबों का AFC GS classes में। जैसा कि यहाँ पर हम लोग के समाज में एक मिथक सा फैल गया है कि History ज्योग्राफी जो है एक बहुत सा बोरिंग सा सब्जेक्ट है। तो आज सर्वप्रथम हम लोग यह देखने का प्रयास कर, करेंगे कि यह वाकई में हम लोग के लिए History ज्योग्राफी एक बोरिंग सब्जेक्ट है या एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। जैसे कि History ज्योग्राफी के लिए एक कहावत फैल गया है, History ज्योग्राफी बड़ी बेवफा, रात को पढ़ो सुबह सफ़ा। परंतु मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, कोई तो बात ज़रूर होगी, कोई तो बात ज़रूर होगी, वरना यूँ तो कोई बेवफा नहीं होता। तो आइए सर्वप्रथम हम लोग यह देखने का प्रयास करते हैं कि History और ज्योग्राफी ज्योग्राफी में वैसा क्या चीज़ है जिसे को लेकर लोग इसको बेवफा कहते हैं और वाकई में यह ऐसा है या नहीं है। तो आ, हम लोग हिंदू धर्म में आ, पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं। तो हम लोग यह मानकर चल सकते हैं कि हम लोग का जो ये जन्म हुआ है, इससे पहले भी हम लोग कई बार जन्म ले चुके हैं और यदि हम लोग इससे पहले कई बार जन्म ले चुके हैं तो हो सकता है पिछला जन्म में हम लोग ही अशोक सम्राट, बिंबिसार जैसे शासक रहे होंगे। और आखिरकार यदि हम लोग History में इन इन महान राजाओं के बारे में पढ़ते हैं तो इसका मतलब हुआ कि हम लोग अपना ही इतिहास पढ़ रहे हैं। और यहाँ पर एक आश्चर्यचकित करने वाली बात है कि हम लोग कुछ पैसे देकर पंडितों से अपना हाथ दिखवाते हैं, अपनी रेखाएं दिखवाते हैं और उनसे यह पूछते हैं कि कि का प्रयास करते हैं कि हम लोग का भूतकाल कैसा था और भविष्य कैसा होगा। ठीक है, जैसे कि बोला जाता है कि दृष्टि बदलती है तो सृष्टि बदल जाता है, नज़र बदलते हैं तो नज़ारे बदल जाते हैं। तो वाकई में हम लोगों को सिर्फ यहाँ पर अपना दृष्टि बदलने का ज़रूरत है। History और ज्योग्राफी को यदि हम लोग इसके प्रति अपना नज़रिया बदल दें तो वाकई में ये एक बहुत सारा बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट बन जाता है। ठीक है, तो आइए अब हम लोग अपना टॉपिक पर चलते हैं। आज का हम लोग का टॉपिक है सिंधु घाटी की सभ्यता। तो सिंधु घाटी की सभ्यता क्या है? तो सर्वप्रथम हम लोग के देश में, भारत में जो सभ्यता आई वो सिंधु घाटी की सभ्यता थी। तो सर्वप्रथम इस सिंधु घाटी के सभ्यता का हम लोग नामकरण देखते हैं। ये जो दिख रहा है आपको, ये है सिंधु नदी तंत्र। ये है सिंधु नदी, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज। ये पूरे क्षेत्र को बोला जाता है सिंधु नदी तंत्र। तो भारत में जो सर्वप्रथम जो सभ्यता आई वो इन्हीं क्षेत्रों में बसी थी और यही कारण है कि इन क्षेत्रों में बसी हुई सभ्यता को सिंधु घाटी की सभ्यता कहा जाता है, क्योंकि यह सिंधु नदी तंत्र में बसी हुई सभ्यता थी। और सिंधु नदी सिंधु घाटी सभ्यता को अन्य बहुत सारे अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि यहाँ लिखा गया hadappa sabhyata, कांस्य युगीन सभ्यता, सिंधु सरस्वती सभ्यता, प्रथम नगरीय क्रांति। तो सिंधु घाटी की सभ्यता को hadappa sabhyata क्यों कहा जाता है? तो सिंधु घाटी की सभ्यता में जो सर्वप्रथम जिस स्थल की खुदाई हुआ था वो स्थल था हड़प्पा, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को hadappa sabhyata कहा जाता है। और सिंधु घाटी के सभ्यता के लोग ही सर्वप्रथम जो है कांसा का प्रयोग किया था, कांसे के बनी वस्तुओं तथा औजारों का प्रयोग किया प्रयोग किया था। यही कारण है कि सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। और इसी के साथ ही सिंधु घाटी के सभ्यता को सिंधु सरस्वती सभ्यता भी कहा जाता है। इसके पीछे का कारण है कि सिंधु नदी के आसपास बहुत कम स्थल मिले हैं, या लगभग फोर्टी चालीस स्थल के आसपास सिंधु घाटी के सिंधु नदी के आसपास मिले, परंतु यदि सरस्वती नदी के आसपास ग्यारह सौ स्थल मिले, इसीलिए इन सिंधु घाटी सभ्यता को सिंधु सरस्वती सभ्यता भी कह दिया जाता है। इसके साथ ही सिंधु घाटी की सभ्यता को प्रथम नगरीय क्रांति भी कहा जाता है। इसके पीछे का कारण है कि जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी वह ग्रामीण सभ्यता ना होकर एक प्रकार के नगरीय सभ्यता थी। नगरीय सभ्यता में अभी जो आ, हम लोग का शहर है, शहर का जो विशेषता है, ये विशेषता हम लोगों को सिंधु घाटी सभ्यता में दिखती थी। जैसे कि हम लोग के यहाँ अभी चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं और जो सड़कें होती एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट करती है, जहाँ चौराहा बनाता है, उसी प्रकार के सिंधु घाटी सभ्यता की सड़कें भी चौड़ी चौड़ी होती थी और यहाँ भी जो है जो सड़कें एक दूसरे के 90 डिग्री पर कट करती थी। इसी के साथ में अभी हम लोग को नगरीय सभ्यता की एक विशेषता यहाँ की नालियाँ हैं, यानी कि उसी प्रकार से सिंधु घाटी की सभ्यता में भी नालियाँ थी, सड़कों के किनारे नालियाँ थी, यहाँ तक कि वहाँ की नालियाँ में नरमुखे लगे हुए थे होते थे। <coughs> इसके साथ ही सिंधु घाटी की सभ्यता के जो घर बनाए गए थे वो बहुत ही नियोजित प्रकार से घर बनाए गए थे। जिस प्रकार के हम लोग अभी घर बनाने के लिए ईंटों का प्रयोग करते हैं, दीवारों में ईंटों का प्रयोग करते हैं और इसकी चिनाई के लिए साहुल सूता का प्रयोग करते हैं, उसी प्रकार के वे लोग भी अपने घरों की दीवार को सीधा बनाने के साहुल और सूता का प्रयोग करते थे। तो इस प्रकार जो है सिंधु घाटी की सभ्यता एक प्रकार के नगरीय सभ्यता थी। इसी कारण से सिंधु घाटी सभ्यता को प्रथम नगरीय क्रांति भी कहा जाता है।
तो ये हुआ सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण। इसके बाद हम लोग देखने का प्रयास करते हैं कि यह समझने का प्रयास करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का खोज, खोज कैसे हुआ, इसका इतिहास क्या है। hadappa sabhyata के टीलों पर सर्वप्रथम 1826 में चार्ल्स मैसन का निगाह गया था। इसके बाद जो है अठारह सौ इक्यावन में अलेक्जेंडर कनिंघम आते हैं और अलेक्जेंडर कनिंघम एक ब्रिटिश विद्वान थे। इनको पुरातत्व के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी था और सर्वप्रथम hadappa sabhyata के स्थलों को जो खो मतलब खुदाई किया था वो अलेक्जेंडर कनिंघम थे। और अलेक्जेंडर कनिंघम को अलेक्जेंडर कनिंघम पुरातात्विक क्षेत्र में विद्वान थे, इसलिए भारतीय पुरातात्विक क्षेत्र का पिता भी अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। इसके बाद अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक भारत में रेल और डाक का विकास हो चुका था और इसी दौरान कराची से लाहौर तक या तो लाहौर से कराची तक रेलवे लाइन बिछाया जाना था, जिनमें से गिट्टी और मिट्टी की ज़रूरत थी। इसी के लिए आसपास के टीलों को खुदाई किया जाने लगा और जब खुदाई किया जाने लगा तो उसमें से बहुत सारा प्राचीन महत्व की चीज़ें मिली और उन चीज़ों को स, उस समय जो है लेखा जोखा बनाकर अपने ऊपर के अधिकारी को जो भेजा वो तो विलियम ब्रंटम। उसके बाद अंग्रेज़ों के द्वारा 1905 में एक पुरातात्विक विभाग बनाया गया और जिनके प्रमुख थे जॉन मार्शल, यानी कि महानिदेशक थे जॉन मार्शल। और जॉन मार्शल के ही नेतृत्व में उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी के जॉन मार्शल के नेतृत्व में उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी के द्वारा हड़प्पा स्थल का खुदाई कराया गया और यही जॉन मार्शल के नेतृत्व में ही उन्नीस सौ बाईस में राखल दास बनर्जी के द्वारा मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाया गया। और अगर हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है और मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। तो आज के लिए बस इतना ही, आ, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।